Hello everyone, I welcome to all. This is Ajay and now you are watching JKSSB online tutorial. So so, इस video में मैं एक शॉर्ट वीडियोस है जिसके ऊपर मैं बात करने वाला हूँ, वो रहेगा कि अकाउंट असिस्टेंट जो मेरिट लिस्ट है वो एज it is आप खुद निकालोगे। मैं आपको बता देता हूँ कि मेरिट कैसे बनते हैं। बहुत सारे यूट्यूबर मैं देख रहा हूँ उनको ये भी नहीं पता चल रहा है कि मेरिट कैसे बनते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कि आप अपना मेरिट कैसे बना सकते हो, खुद ही अपनी लिस्ट देखिए, खुद बनाइए। मैं आपको समझा देता हूँ कि किस तरीके से मेरिट डिक्लेयर्ड होगा और ये 110% ऐसे ही होता है क्योंकि यही प्रोसीजर अगर आप वैकेंसीज के हिसाब से डिवाइड करोगे, आप खुद निकालोगे और मुझे कमेंट सेक्शन में करके बताओगे कि आपका कितना कितना स्कोर है, आप कितने फॉल कर रहे हो। ठीक है, चलो सबसे पहले यहाँ पे जो बोला जा रहा है कि ओपन मेरिट, सबसे पहले ओपन मेरिट होता क्या है। देखो ओपन मेरिट होता क्या है। ओपन मेरिट में कोई ऐसा नहीं है कि उसमें सिर्फ शर्म, शर्मा कास्ट होगी, राजपूत होगी या कोई भी जो अदर आ रहे हैं ओपन वो उसमें आते हैं, उनका कंपलसरी नहीं होता। वो एक ओपन मेरिट का मतलब होता है कि इसमें कोई भी फॉल कर सकता है। इसमें ना तो एससी देखा जाता है, ना एसटी देखा जाता है, ना आरबीए देख, कुछ नहीं देखा जाता। तो कैसे लिस्ट डिक्लेयर होगी, जैसे 946 इसकी वैकेंसीज है पूरे जे एंड के में, क्योंकि ड्यूटी वाइज सिलेक्शन होगी। ऐसा कुछ नहीं है कि डिस्ट्रिक्ट से कितने लोग उठाने, ऐसा कुछ नहीं है। अगर एक डिस्ट्रिक्ट से कोई भी सिलेक्ट नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है, बाहर, बाहर वाला वहाँ पे आके नौकरी करेगा। अब मैं आपको बताता हूँ आपकी ज्वाइनिंग कैसे कैसे कहाँ कहाँ आएगी, ये भी आपको समझ आ जाएगी, खुद ही देख लेना आप। देखो सबसे पहले ओपन मेरिट की वैकेंसी थी 946। अब आपको करना है कि टॉप से स्टार्ट होना है, आपको देखना है 946 कहाँ तक आ रहा है रैंक, तो आप देखोगे वो 80.75 तक आएगा। आप ये चीज़ नोटिस करोगे कि वो 80.75 तक। अब इसमें भी क्या होगा, देखो सबसे पहले तो ये बिल्कुल 110% सही है और जिस बच्चे की सिलेक्शन नहीं होती है उसको बात दिल पे नहीं लेनी है, अगली तैयारी पे लग जाना है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, वो आप सबके लिए, जिस बच्चे के एक दो मार्क्स कम है, जो पास पास है सिलेक्शन के, उनका सिलेक्शन भी हो जाएगा। वो कैसे, अगर वेटिंग लिस्ट निकलती है तो आगे अपकमिंग जो वैकेंसीज आ रही हैं, लाइक अकाउंट असिस्टेंट हो गया, फाइनेंस इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर, नायब तहसीलदार वगैरह आएगी, तो इन सब पोस्टों में कुछ बच्चे यहाँ से जम्मू वाले कश्मीर ज्वाइनिंग नहीं करेंगे, वो वहाँ चले जाएंगे और आप लोगों का मेरिट वेटिंग में नंबर आ जाएगा। तो बिल्कुल भी निराश नहीं होना है, अगली तैयारी में लग जाना है आपको। अब कटअप कैसे बनेगा, जब 80.75 नंबर तक आप देखोगे कि 946 कैंडिडेट टॉप से रैंक लेना, 946 यहाँ पे आते ही आप देखोगे कि 80.75 पे इतने बच्चे पूरे हो जाते हैं। बट यहाँ से और भी नीचे बहुत सारे बच्चे हो गए 80.75। जो पहला बच्चा होगा नाइन्टी नाइन फोर सिक्स तक, यहाँ तक सिलेक्शन हो चुकी है इनकी ओपन मेरिट में। अब ऊपर कोई डिपेंड नहीं करता कि आप जनरल कास्ट से हो, आप एससी हो, आरबी हो, किससे उससे बाद में लेना देना होगा। अभी तक 946 में जितने बच्चे आए उनकी सिलेक्शन होगी। अब जो 947 इवन कि उसके मार्क्स इतने ही हैं, उसके मार्क्स इतने ही हैं, अगर वो ओपन कैटेगरी से है, उसका कोई कैटेगरी नहीं है, तो गाइज इस बच्चे का पहली बार में सिलेक्शन नहीं होगा।
कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका नंबर सेम है। क्यों? ये जो ऊपर दिया गया ना, किसके अकॉर्डिंग दिया गया है, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग दिया हुआ है। अगर आपकी एज सबसे ज़्यादा है तो आपका रैंक पहला होगा, और आपसे एज थोड़ी कम थी जिसकी, जो आपसे थोड़े यंग था, तो वो आपसे नीचे आ जाएगा। वो इसलिए देते हैं ऐसा कि इस बच्चे के पास आगे नेक्स्ट एज है, वो मौका है इसके पास, तो इसके पास टाइम कम है, इसको इसलिए सिलेक्ट करते हैं। तो इसमें कोई भी आप केस किसी के ऊपर नहीं चार्ज कर सकते, क्योंकि ये मेरिट लिस्ट बनने से पहले ही क्लियर होता है कि इस तरीके से मेरिट बनता है, ठीक है। तो अब 946 के ऊपर ऊपर तो थी कि जितने लोग थे, चाहे वो एससी थे एसटी थे, वो सारे इसके ऊपर आए। 946 यहाँ तक जिसके भी नंबर हैं उसके ऊपर वो सिलेक्ट हो चुका है, उन सबको कंग्रेचुलेशन। जो नहीं हुआ वो उसको निराश नहीं होना। अब आगे देखो मैं क्या बता रहा हूँ। अब बारी आती है कि सर कैटेगरी का कैसे निकालें, कैटेगरी वाइज कैसे निकालें। अब आप क्या करोगे, अपनी अपनी कैटेगरी उठाओगे। जैसे मान लो किसी की कैटेगरी आर बी ए है, उसने देखा कि उसकी 196 पोस्ट है, आपको एग्जैक्ट निकालना तो आपको अपने आप पता चलेगा आपका नंबर है कि नहीं है। आप क्या करोगे, 946 के ऊपर अगर कोई आर बी ए आ रहा है उसको आप छोड़ दोगे, क्योंकि वो जनरल में सेलेक्ट हो चुका है। 946 के बाद 947 से स्टार्ट करना, फिर यहाँ से आर बी ए कैंडिडेट के नोट करते जाना कितने बच्चे आ रहे हैं, चलते जाना नीचे। जब आपका 196 बच्चा कंप्लीट होगा, 196 सिर्फ आर बी ए की बात कर रहा हूँ, वो इस कटअप से मतलब वन, नाइन फोर सिक्स से नीचे स्टार्ट करेगा वो, ना कि स्टार्टिंग से, क्योंकि वो जनरल में जा चुके हैं, उनका आपसे कोई लेना देना नहीं है। तो आप लोग 946 से स्टार्ट करोगे, इसके बाद काउंट करते जाना कि आपकी आर बी ए में कितने बंदे सेलेक्ट हो रहे हैं। जैसे एक चलते गए नीचे गए, एक और आर बी ए है, दो, कोई भी डिस्ट्रिक्ट से कोई मतलब नहीं है, आपको टोटल काउंट करना है। और मैं अभी बताऊंगा आपको डिस्ट्रिक्ट कैसे मिलेंगी, वो भी आप निकालोगे खुद। दो जैसे ऐसे काउंट करते आओगे, जहाँ पे आके 196 बच्चे होगे आर बी ए के, और जो लास्ट बच्चा आएगा उसके आगे देख लेना कि लास्ट कहाँ तक उसके नंबर गए हैं। जो आर बी आई का 196 बच्चा होगा 946 से बीच के आगे लेके जहाँ तक भी जाएगा सीरियल पता नहीं वो, लेकिन जैसे आपके 196 बच्चे कंप्लीट हुए कि आर बी आप काउंटिंग करते जा रहे हो, 196 यहाँ पे वहीं पे ब्रेक करना है और वहाँ पे देखना आगे कटअप कितना लास्ट उस नंबर का। जैसे मान लो कुछ भी आता है, फिलहाल 76 पर समथिंग बता रहे हैं, वो आप खुद देख लेना। और आप अपने अपने कैटेगरी का नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करोगे कि सर लास्ट 196 पे इतना कटअप गया, तो मैं बताऊंगा किसकी सिलेक्शन अब होनी है। उसमें से एक दो नंबर कम वाले की भी हो जाएगी, वेटिंग लिस्ट में होगी उनकी, बट अदरवाइज आपके नंबर चाहे आपके नीचे वाले के नंबर सेम है, लेकिन 196 होते ही वहाँ पर स्टॉप करना है, आगे कटअप आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे तो आपको पता चल चुका है कि 196 के ऊपर ऊपर जितने भी होंगे 946 से लेके बीच बीच में ठीक है, तो उस कट ऑफ के बीच में जितने बच्चे उनकी भी सिलेक्शन हो चुकी है आपकी आरबीए कैटेगरी में। देखो 80.75 से ऊपर ऊपर जो 946 बच्चे थे उनकी हो चुकी है। 946 से भी 80.75 शुरू होगा, लेकिन इसके बाद वाला जो 947 का बच्चा वो इसमें काउंट करते जाना आपको। यहाँ पे आपको देखना कौन सा नंबर तक जाता है, इससे कोई मतलब नहीं है। जैसे 196 बच्चे कंप्लीट हुए उसके बाद देखना इसका कटअप कितना, जितना भी है आप देखना। फिर इसके बीच में जितने बच्चे हैं ना उनकी सिलेक्शन हो चुकी है, उनकी आरबीए में सिलेक्शन हो चुकी है। सेम अगर आप एससी कैटेगरी से हो, आप ऐसे काउंट करोगे जैसे 8.8075, इसके ऊपर तो एससी ले चुका है वन, वो भी 946 बच्चे तक, 946 तक, 947 के भी इतने हैं, 948 के भी इतने हैं, लेकिन आपको 946 के बाद वाले के बाद आप एससी कैटेगरी के बच्चे काउंट करते हैं ना, कितने बच्चे होते हैं। यहाँ पे 160 आएगा, जैसे 160 बच्चे हो गए वहीं पे स्टॉप करना है और आपके आगे देख लेना कटअप कितना है, 67.75 के करीब है। I think मैंने काउंट नहीं करा, लेकिन ये तरीका निकालने का इतना ही बनेगा 67.25। इसके बीच में जितने बच्चे हैं उनका एससी कैटेगरी में सिलेक्शन हो चुका है। अगर वो 80.75 है, वो एससी है, इसके ऊपर है, तो उसकी सिलेक्शन ऑलरेडी हो चुकी है, वो आपकी एससी में नहीं आएगा। ठीक है, सेम अब हर एक कैटेगरी का बच्चा जो जो जिससे बिलोंग कर रहा है वो बच्चा मुझे अभी कमेंट सेक्शन में बताएगा कि सर कटअप कितना जाएगा उसकी कैटेगरी का। ठीक है, अब मैं बताता हूँ कि आपको पोस्ट कैसे मिलेगी। देखो अब आपको अगर निकालना है अप्रॉक्सीमेट कि कौन सी पोस्ट आपको मिलने वाली है, मतलब कहाँ पे आप कौन सी डिस्ट्रिक्ट में जाने वाले हो, तो ये भी आप निकाल सकते हो। कैसे, देखो अगर आप जनरल कैटेगरी से हो, आप जनरल कैटेगरी से हो, आपकी ओपन मेरिट में सिलेक्शन हुई है, आपको मान लो जैसे मैं जम्मू से हूँ, आप मान लो कि आप लोग जम्मू से हो। अब देखो कि let us suppose कि जम्मू में 50 वैकेंसी है खाली जनरल कैटेगरी की ओपन मेरिट में, तो अब ये 50 जो पहले टॉपर होंगे तो उनको जम्मू मिलेगा। कैसे मिलेगा? जो पहले टॉप होंगे उनमें से कौन से वाले 50 आपको काउंट करने हैं कि पहले टॉप 50 खाली जम्मू से इसने, क्योंकि पहली कॉमन सी बात है कठुआ का बच्चा पहली प्रेफरेंस जम्मू नहीं देगा, बड़ा रेयर केस है। कठुआ का बच्चा पहली प्रेफरेंस कठुआ देगा, किश्तवाड़ का पहली सिलेक्शन किश्तवाड़ देगा, डोडा का पहली सिलेक्शन डोडा देगा। तो इसलिए अगर आपको जम्मू अपना अपना डिस्ट्रिक्ट चेक करना है तो आप ऐसे करना कि आप अगर जम्मू से हो तो आप किस, जैसे आप मान लो जन ओपन ओपन मेरिट में हो, तो आप क्या करोगे, पहले 50 टॉप जो जम्मू से सेलेक्ट हुए हैं उनकी काउंटिंग करोगे कि कहाँ तक आ रहे हैं। अगर आपका उन 50 के अंदर नंबर है तो आपका 99% चांस है कि जम्मू में आपको मिल जाएगी पोस्टिंग। अगर मान लो आपका रैंक 51 है और जम्मू में 50 बच्चे चाहिए ओपन मेरिट में, तो आपका रैंक एक ऊपर चला गया, तो आपकी पोस्टिंग जो आपकी दूसरी प्रेफरेंस होगी फिर उसमें काउंट करो। उसमें काउंट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप उसमें ऑटोमेटिकली जा चुके हो, क्योंकि 50 तक तो खत्म हो गए, फिर आपने जो दूसरी प्रेफरेंस प्रेफरेंस दी तो टोटल वैकेंसी बनी दोनों की मिला के 100, लेकिन आपका रैंक था 51, आपको जम्मू तो नहीं मिला लेकिन दूसरी प्रेफरेंस आपको मिल जाएगी। मान लो आपकी प्रेफरेंस तीसरी है, टोटल वैकेंसी थी हंड्रेड, तीन एरिया की, जैसे जम्मू, डोडा, कठुआ, मान लो इन तीनों की हंड्रेड है, आपका रैंक आया फिफ्टी टू, इन तीनों डिस्ट्रिक्ट को काउंट करना, जम्मू, डोडा और कठुआ, तीनों को काउंट करते हैं ना, इन तीनों कैटेगरी के कितने बच्चे बन रहे हैं। अगर आपका मान लो इन तीनों कैटेगरी को काउंट, जैसे जम्मू के दस आए, इसके दस आए, तो सबको काउंट करते हैं ना इन तीनों के सिर्फ, उसमें मान लो आपका नंबर है फिफ्टी फाइव पे और जम्मू के फिफ्टी बच्चे थे, तो आपका जम्मू पहली प्रेफरेंस थी, आपको जम्मू नहीं मिलेगा। लेकिन आपकी दूसरी प्रेफरेंस अगर कठुआ है तो आप टॉप हंड्रेड में से फिफ्टी सिक्स नंबर पे हो, तो कोई बात नहीं, आपको वो वाला मिल जाएगा, वो आपको वो वाला मिल जाएगा, क्योंकि जो बच्चा जम्मू का वो जम्मू ही भरेगा, सीधी सी बात है। तो इस तरीके से आप अपना एरिया भी निकाल सकते हो। अगर आपका तीसरी प्रेफरेंस से नंबर नहीं आया तो फिर चौथी भी देखो, फिर चारों जो पहले से लेके चार प्रेफरेंस दी हैं उन टोटल उनकी वैकेंसीज ऐड करो कि इस एरिया की वैकेंसी कितनी कितनी है। फिर आप देखो क्या इस एरिया के अंदर अंदर आपका जितनी वैकेंसी टोटल बन रही है, क्या इन चारों डिस्ट्रिक्ट को निकाल के टॉप से लेके निकाल लेना। ये मैं ओपन की बात कर रहा हूँ। लेकिन अगर आप किसी एससी कैटेगरी से हो गाइस, ये थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन निकाल लोगे, ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ। अगर आप एससी कैटेगरी से, आपको देखना है कि आपकी जम्मू पोस्टिंग है कि नहीं है। कैसे देखोगे? 80.75 जो 946 वाला 80.75, इसके आगे एससी के बच्चे यहाँ भी ख़त्म हुए जाके, मान लो 67.75 भी ख़त्म हुए, इसके बीच में आप जम्मू से हो, आपको अपनी एरिया देखना है। आप देखो कि टॉप 947 से शुरू हो जाओ कि इसके आगे आगे एससी, मान लो एससी की 10 वैकेंसी ना जम्मू में, तो 10 के अंदर अगर आपका रैंक सिर्फ जम्मू के काउंट करने हैं, जम्मू का एक दो तीन, अगर 10 के बीच बीच आपका रैंक आ जाता है तो आपको जम्मू मिल जाएगा। मान लो आपने दूसरा प्रेफरेंस बढ़ा कठुआ, फिर आप जम्मू और कठुआ दोनों के बच्चे काउंट करते जाओगे और दोनों को मिला के अगर वैकेंसीज बीस है, अगर आप बीस के बीच में फॉल कर रहे हो तो आपको दूसरा इसमें पोस्ट मिल जाएगा। आपको पहली नाम मिलके अगर दस में नहीं आ रहा है, आपका रैंक बारहवां था, तो आपको कठुआ मिल जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपना अपना एरिया निकाल सकते हो। ठीक है, तो फिर आपको जब दूसरा निकालना, जैसे मान लो आपने तीन प्रेफरेंस दी जम्मू, मैं कैटेगरी के बता रहा हूँ अभी, कैटेगरी कैसे चेक करोगे, जैसे आपने जम्मू दी, कठुआ दी और आपने मान लो सांबा दी। ठीक है, अब तीनों की पहले तो वैकेंसी ऐड करो, दस पंद्रह जितनी भी जितनी भी होंगी, मान लो टोटल बन रही है पच्चीस इन तीनों की मिला के, मान लो पच्चीस बन रही है, कितनी है मुझे नहीं पता, मान लो पच्चीस बन रही है। अब आप क्या करोगे, आप अपनी कैटेगरी का मान लो आप देख रहे हो आर बी ए का, इसका देख रहे हो कि मेरा नंबर किस एरिया में आएगा कि नहीं आएगा अपने, आपकी पहली प्रेफरेंस का आप सबको पता है, आपकी दूसरी का आपको पता है, आपकी तीसरी, सबको अपनी अपनी प्रेफरेंस पता होगी। फिर आप क्या करोगे, 946 रैंक से नीचे जो 80.75 नंबर है, 947 वाले बच्चे से स्टार्ट करना, और आपने अगर जम्मू अपनी एक एरिया, तीन एरिया का देखना है तो टोटल कितने 25 बच्चे चाहिए ना, तो अगर आप 25 में आ रहे हो कि नहीं आ रहे हो, क्योंकि आपका पहले जम्मू में 10 देखने थे, जम्मू में नहीं बना, कठुआ में देखना था, कठुआ में भी टॉप में नहीं आए, फिर आपने तीन प्रेफरेंस और तीनों के बच्चे काउंट करते हैं ना इसके नीचे, जैसे जम्मू का आएगा वो भी काउंट करना है, कठुआ का वो भी काउंट करना है और सांबा का वो भी काउंट करना है। तो करते जाओ करते जाओ करते जाओ, यहाँ पे आके 25 बच्चे पूरे हो गए तो वहीं पे स्टॉप कर जाना। अगर आपका 25 के अंदर नंबर है तो आपको तीसरी प्रेफरेंस मिल जाएगी अगर आप पहले दो में नहीं आए। अगर दो में नहीं आए तो फिर तीसरा ऐड करोगे, अगर इन तीनों में नहीं आया फिर चौथी प्रेफरेंस भी ऐड करके टोटल बच्चे काउंट करते जाओगे। इस तरीके से आप अपना एरिया भी डिसाइड कर सकते हो, आप किस एरिया में आपका सिलेक्शन होने वाला है। सो ये था पूरा कंप्लीट एनालिसिस कि आपका कटअप कैसे जाता है। ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में करके बताओगे कि आपकी कैटेगरी का कटअप कितना कितना गया, ठीक है। तो I hope आप समझ पाओगे कि कटअप कैसे डिसाइड होता है। तो ये होता है एग्जैक्ट तरीका, 110% कटअप ऐसे जाता है। अगर ऐसे नहीं जाएगा तो बच्चे केस कर देंगे, क्योंकि इसमें ऐसा नहीं है कि डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसी तो है नहीं, सिर्फ डिस्ट्रिक्ट में ये मेंशन है कि इस डिस्ट्रिक्ट में इतने बच्चे चाहिए हमें एससी के, इतने चाहिए एससी के। वो फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आप कठुआ से बिलोंग करते हो, आप कठुआ से बिलोंग करते हो और आप अगर जम्मू में न-, बच्चों के नंबर कम आ रहे हैं तो इसने अगर कठुआ वाले यहाँ मारा है तो अगर जम्मू से एक भी बच्चा सेलेक्ट नहीं हुआ तो कठुआ वाले बच्चों को यहाँ लगाएंगे, लेकिन वो टॉप पर ऊपर वाले बच्चे ही लेंगे। समझ आई बात की? ऐसा कुछ नहीं है कि जम्मू से बच्चे उठाने हैं इतने, नहीं, जम्मू में बच्चों की वैकेंसी नहीं है, सिर्फ जगह की वैकेंसी से इतनी जगह खाली है। वो चाहे वो किश्तवाड़ से आए, चाहे वो डोडा से आए, कहीं से आएंगे, उनको वो यहाँ एडजस्ट करेंगे अगर उस एरिया के बच्चे सेलेक्ट नहीं हुए तो। लेकिन बच्चे सेलेक्ट सिर्फ टॉपर होंगे जितने वैकेंसीज में फॉल कर रहे हैं, तो क्योंकि वैकेंसी डिस्ट्रिक्ट वाइज नहीं है, वैकेंसी यूटी वाइज है। तो I hope ये पूरी वीडियो आपको समझ आ गया होगा कि आप किस एरिया में आपको, अ, सिलेक्शन मिलने वाला है और आपके सिलेक्शन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये आपको सब कुछ पता चल जाएगा। बट आपको अभी कमेंट सेक्शन में अपने अपने एरिया का कटअप बताना ताकि हमें भी पता चल जाए कि कितने बच्चों का काउंट हो रहा है कटअप, और यही 110% तरीका होता है कटअप निकालने का। तो चलिए ध्यान रखिए अपना, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। God bless you. Comment करके बता देना अपने अपने।